आज हम आपके लिए लेके आए एक और गैजेट जो कि कहीं ना कहीं डीएसएलआर सीरीज के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, वो है ट्रिगर, जो कि आपको कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलता है। बट हमने ट्रिगर क्यों खरीदा? क्योंकि फ्लैश लाइट तो ऑलरेडी वायरलेस ही कनेक्ट है डीएसएलआर कैमरे से, तो हमें ट्रिगर की जरूरत क्यों है? क्योंकि आप जानेंगे रहस्य फ्लैश लाइट का तो कहीं ना कहीं आप भी कहेंगे अच्छा ये ऐसे वर्क करती है। जैसे कि यहाँ पे मैंने कोई ट्रिगर नहीं लगा रखा, कैमरे की नॉर्मल फ्लैश लाइट ऑन कर रखी है, तो आप यहाँ पे ये देखेंगे तो मैं फोटो क्लिक करूंगा तो ये फ्लैश लाइट भी जल गई। मतलब यहाँ पे मुझे किसी चीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी एक्चुअली कि मैं आ, मतलब इसकी और इसकी बस दोनों की फ्लैश लाइट चाहिए। बट क्या है, अब मैं कोई फोटो क्लिक करूंगा तो अब ये फ्लैश लाइट नहीं जलेगी। अब मैं विदाउट फ्लैश फोटो खींचूंगा, क्योंकि इसमें पता है प्रॉब्लम क्या है, ये रहस्य भी हमें थोड़े दिनों के बाद मालूम चला। तब इस पे फ्लैश लाइट, यहाँ पे ये रिफ्लेक्टर लगा हुआ है, तो 2.4 गीगाहर्ट्ज की जो फ्रिक्वेंसी थी ना वो कुछ नहीं होती है। तब इसकी फ्लैश जाके, क्योंकि लाइटनिंग स्पीड बहुत ज़्यादा तेज होती है, कहीं भी जाके टकरा के इस पे, इसके अंदर सेंसर लगे होते हैं, वो कैच करते हैं, तुरंत अपनी फ्लैश लाइट जला देता है। तो मतलब 0.00001 सेकंड के अंदर ही इतना कुछ हो जाता है, तो ये फ्लैश लाइट जला देता है। तो लमसम आपको लगता है कि सेम कंडीशन पे वर्क कर गए, बट ये रिफ्लेक्ट करती है फिर ये जलती है, एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन ट्रिगर में ये चीज नहीं है। ट्रिगर में ये है कि जब कैमरे की ये मतलब एक मतलब फ्रिक्वेंसी पे सेट होगा और यहाँ पे ये संदेश भेजेगा इसे कि हाँ भाई साहब जल जाओ, तुरंत ही जल जाएगा। तो वही चीज है। बट सबसे पहले खोल के देखते हैं DigiTek का जो आपको ट्रिगर देखने के लिए मिलता है, कुछ इस तरीके का ट्रिगर देखने के लिए मिलता है। बट वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे खोलते हैं तो इसके अंदर आपको क्या क्या देखने के लिए मिलता है। डिब्बे की पैकिंग अच्छी दे रखी है, तो यहाँ पे आपको ये कुछ सामान देखने के लिए मिलता है। मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो देखी उसमें मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन था मंगाने से पहले, तो इसलिए हमने हम जो वीडियो लेके आए आपके लिए प्रॉपर लेके आए हैं कि इसमें आपको किसी तरीके का कोई डाउट ना रहे। तो यहाँ पे डिब्बे के अंदर बस यही सामान था कुछ जो आपको देखने के लिए मिलता है। एक इसमें आपको छोटा सा सेल देखने के लिए मिलता है 23 एम्पियर। यहाँ पे मैं अपना मुंह बचाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं 23 एम्पियर 12 वोल्ट का छोटा सा सेल होता है। इसका कुछ काम नहीं होता, बस इस सर्किट को ऑन करके रखना होता है। अब इसे इससे कैसे कनेक्ट करें वो भी सवाल है। तो मैं यहाँ पे फ्लैश जलाऊं <laughs> तो मतलब मैंने कनेक्ट कर रखा है, और कैसे कनेक्ट करते हैं वो भी। तो सेल जो है यहाँ पे हमने ऑलरेडी मंगा रखे थे, तो हमारे पास सेल था, तो यहाँ पे सेल डलता है ये छोटा वाला, और अंदर के साइड जो होता है वो प्लास्टिक का होता है, और आप ऊपर भी डायरेक्टली फ्लैश अटैच कर सकते हैं, मतलब रिसीवर के साथ भी इक्विपमेंट लगा सकते हैं। तो मतलब ये इस तरीके से हम इसका ढक्कन लगा दें तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ये फ्लैश को हम इस तरीके से कैमरे में फिक्स करेंगे, और करने के बाद इसका जो नीचे का टाइट करने का होता है ये टाइट कर देंगे, तो हमारी जो फ्लैश है वो इस तरीके से कुछ कैमरे पे लग जाती है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरीके से सेट हो गई है कैमरे के अंदर, जो कि कहीं ना कहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
अब सवाल है कि इसे इससे कैसे कनेक्ट करें, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं इसे पहले मैं एक बार आपको फ्लैश मार के दिखा दूं। तो यहाँ पे कैमरा ऑन है, अब इसकी फ्लैश ऑन नहीं होगी तब भी ये चल जाएगी। आप देखेंगे तो ये इनने फोटो जो है बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से खींच लिया। तो इसने इसे सिग्नल भेजा कि हाँ भाई सब जल जाओ, तो इसने तुरंत ही रिएक्ट कर दिया। क्या ये हम सबसे एक दिमाग में सवाल रहता है कि क्या मैं फ्लैश बिना इसके भी जला दूं या ट्राई कर सकता हूं। तो आप वैसे कुछ ज़्यादा खास नहीं होता, इसके जो नीचे के पॉइंट और साइड में न्यूट्रल आप तब भी टच करेंगे जल जाएंगे। जैसे कि ये बटन है तो ऊपर टेस्टिंग के लिए बटन दे रखा है, तो आप जैसे ही बटन दबाएंगे तो वहां पे आपको फ्लैश दिखाई दे जाती है। इसकी हमने बहुत ज़्यादा हाइपर कर रखी है जो आंखों में दर्द कर देती है, तो अब हल्की है। तो इस तरीके से मैं जितनी बार दबाऊंगा उतनी बार ये आपको देखने के लिए चमकीला चमकीला देखने के लिए मिल जाएगी। तो टेस्ट कर सकते हैं। कनेक्ट कैसे करते हैं, यहाँ पे आप ये देखेंगे ये रेड कलर का चैनल होता है, ये आप देखेंगे ये आपको चैनल दिखाई दे रहा होगा वन टू थ्री फोर। अब इसके ऊपर ऊपर नीचे स्विच है जो कि आपको सेम इस फ्लैश लाइट पे देखने के लिए मिलेंगे। ये तो सेम हमें रखने होते हैं, मतलब जो मैंने वन और थ्री ऊपर कर रखा है और थ्री टू और फोर नीचे कर रखा है, वही सेम आपको हमारे ट्रिगर में देखने के लिए मिलेंगे इसमें। और मैंने इसका एक भी ऊपर नीचे कर लिया तो ये मैच करना बंद कर देगी। लेकिन ऐसा क्यों? तब ट्रिगर इसका DigiTek का फ्लैश तो ऐसा नहीं है दोस्तों, ये मैंने सिंगल मंगाई, बहुत ज़्यादा लोग लाखों लोगों ने मंगा रखी होगी। इत्तेफाक कोई मैं जहाँ फोटो खींच रहा हूँ वहाँ पे ये मैच कर जाए तो उसकी फ्लैश लाइट के ट्रिगर से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए ये कोडिंग होती है, मतलब एक जगह पचास से ज़्यादा तो कैमरे नहीं हो सकते, या जितने भी हो सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा जो मतलब बारह तेरह कैमरे बहुत होते हैं हुए तो। तो इसलिए इंडिविजुअल अलग अलग फेस में अलग अलग कोडिंग करके आप अपना फ्लैश लाइट अपने से ही कनेक्ट करें, इसलिए ये होता है। क्योंकि ये ट्रिगर इसके साथ इंडिविजुअल नहीं आता, मैं किसी के किसी भी फ्लैश लाइट के साथ इसे अटैच कर सकता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि नहीं यार ये तो ट्रिगर सिर्फ इसी से अटैच होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये ट्रिगर किसी से भी अटैच हो जाएगा, किसी भी फ्लैश लाइट से, ये नहीं कह रहा DigiTek के किसी भी। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट होता है। और रिफ्लेक्शन की जो हमने आपको दिखाया कि इसके रिफ्लेक्शन से ये चल जाती है, क्योंकि बहुत लंबा प्रोसेस होता है लेकिन इतनी स्पीड से होता है कि आपको मालूम ही नहीं चलता, आपको लगता है कि हाँ ये ये तो फ्लैश लाइट बिना इसके ही कनेक्ट हो गए। तो उस कंडीशन में कभी आप छतरी वतरी के पीछे फ्लैश लाइट लगा दे तो वहां पे रिफ्लेक्ट नहीं करेगी ये, क्योंकि इसके पास प्रॉपर रोशनी नहीं जा पाएगी और ये नहीं समझ पाएगी फ्लैश लाइट कि एक्चुअली इस तरीके की कोई इसे संदेश मतलब इंडिकेट कर रहा है कि ये फ्लैश लाइट जला है। तो वहां पे ये रिसीवर और ट्रांसमीटर दोनों जरूरी होता है कि हाँ तब आप लगाएंगे, फिर आप इसे छतरी के अंदर रख ले अलग अलग फ्रेम में, तो वहां पे ये यूजफुल रहती है। लेकिन एक चीज और ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे मोड में आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे लाइट जल रही है, ये है एम मैनुअल, मतलब स्मार्ट वन स्मार्ट टू। तो यहाँ पे क्या है, क्योंकि ये हर किसी कैमरे के साथ अटैच नहीं होती तो वहां पे आपको इंडिविजुअल इंडिकेट रखने पड़ते हैं। तो अभी क्या है कि मैं एस वन या एस टू पे रखूंगा, लाइट रिफ्लेक्ट होकर जलेगी तो इसकी भी फ्लैश ऑटोमेटिकली जल जाएगी। तब आप ट्रिगर से कनेक्ट करें तो हमेशा इसे यहाँ पे ये जो देख रहे हैं, तब आप इसका बटन दबाएंगे तो यहाँ पे ये मैनुअल में चली जाएगी, ये तब ये मैनुअल में चली जाएगी। तो ये सिर्फ अब ट्रिगर पे काम करेगी। अब कोई सी भी फ्लैश लाइट जले या कुछ भी हो तो वहां उस कंडीशन पे ये रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, मतलब इंडिकेट नहीं करेगी। अब इसकी फ्लैश लाइट विदाउट ट्रिगर के बटन के नहीं जलेगी, आप कितनी भी फ्लैश मार लें, कितनी भी कुछ कर लें। तो ये कि इंपॉर्टेंट पार्ट था जो कि बताना आपको जरूरी था। ये ट्रिगर आपको कितने रुपए का पड़ जाता है? वैसे तो ये ट्रिगर जो है हमने बहुत सस्ता मंगाया है, छह सौ पिछहत्तर रुपये का पड़ा है, बट ये इसका जो ओरिजिनल प्राइस है वो अराउंड नौ सौ रुपये का रहता है। लेकिन आप अलग अलग कंडीशन में इसे मंगा सकते हैं। ऑफर में आपको पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये का ही पड़ जाता है, बट आप ऑफ सीजन मंगाते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा एक्सपेंसिव सात सौ आठ सौ रुपये पे करने होते हैं। मैंने साढ़े छः सौ छः सौ पचहत्तर रुपये का मंगाया था अराउंड, तो मंगाने के दो दिन के बाद इसके प्राइस साढ़े आठ सौ रुपये होगा, तो फिर इसके सात सौ पचहत्तर रुपये होगा। तो इसलिए फ्लेक्सिबल रहता है, तो उस कंडीशन में आप कुछ नहीं कर सकते। बट आपको ये मंगाना है तो इसमें वीडियो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, जहाँ पे आप ईजिली खरीद सकते हैं ऐसे ट्रिगर को। बट ये कुछ सामग्री हो गई जो कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा यूज रहती है, और इस तरीके की रेगुलर सीरीज हम लेके आते जा रहे हैं। जैसे कि अभी हमने ज़्यादातर चीज़ें कैमरे से रिलेटेड डाली है, बट जल्दी हम कोशिश करेंगे कि हम वीडियोग्राफी से रिलेटेड, लाइट से रिलेटेड भी वीडियो लेके आए, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहे। बस तब तक चैनल के साथ बने रहिए रेगुलर अपडेट के लिए। वीडियो आपको अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।